हेलो दोस्तों नमस्कार, मैं हेम कश्यप आप सभी का आपके अपने चैनल royal study में स्वागत करता हूं। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे mp police constable 19 अगस्त 2017 का पहली शिफ्ट का पेपर। ओके दोस्तों, इस पेपर का हमने पार्ट वन करा दिया है, आज के इस वीडियो में पार्ट टू करेंगे।
क्वेश्चन नंबर 21 देखिए दोस्तों, वैसे तो ये रीजनिंग का क्वेश्चन है, लेकिन दोस्तों जो प्रायिकता होती है वो हमारी मैथ में भी आती है, तो हमने इसको जो रीजनिंग का क्वेश्चन था उसको मैथ में सॉल्व करा करा रहे हैं। ओके, तो देखिए दोस्तों, सीता, गीता और मीता के एक परीक्षा उत्तीर्ण होने की प्रायिकता दी है आपको, यानी पास की जो प्रायिकता दी है दोस्तों, सीता, गीता और मीता की जो पास की जो प्रायिकता दी है दोस्तों वो साठ परसेंट और चालीस परसेंट और कितनी दोस्तों बीस परसेंट। ओके, आगे क्या दिया दोस्तों, क्या प्रायिकता है कि सीता और गीता परीक्षा में उत्तीर्ण हो जाएं और मीता उत्तीर्ण नहीं हो। तो मैंने कहा यानी फेल की क्या होगी दोस्तों, फेल की यानी मीता की आपको चाहिए पूरी आप नहीं निकालिए, यानी सीता और गीता की मत निकालिए। मीता की फेल की क्या होगी दोस्तों, बीस परसेंट अगर वो पास हो रही है तो अस्सी परसेंट चांस रहेंगे कि वो फेल हो जाएगी। ओके, देखिए दोस्तों, आप जो प्रायिकता होती है उसमें जो और का जो मतलब होता है, और उसका मतलब होता है गुणा। ओके, गुणा या हम कह सकते हैं साइन भी लगा दिया, और या का मतलब होता है या या अथवा, इसका मतलब होता है प्लस यानी जोड़। ओके दोस्तों, तो देखिए उसने क्या कहा कि सीता और गीता परीक्षा में उत्तीर्ण हो जाए, यानी सीता और गीता क्या हो जाए दोस्तों, पास हो जाए, और मीता क्या हो जाए दोस्तों, फेल हो जाए। ओके, तो मैंने कहा सीता यानी सीता यानी सीता की प्रायिकता क्या है दोस्तों पास होने की, यानी साठ परसेंट को हम लिख सकते हैं साठ बटे सौ, साठ बटे सौ को हम तीन बटे पाँच लिख सकते हैं दोस्तों। तो तीन बटे पाँच और और का मतलब मैंने क्या बताया दोस्तों, मल्टीप्लाई। गीता, गीता की दोस्तों चालीस परसेंट है पास की प्रायिकता, लेकिन चालीस को हम चार बटे दस भी लिख सकते हैं, यानी चालीस बटे सौ लिखेंगे, इससे हम इसको काटेंगे तो दो बटे पाँच आपका आ जाएगा, यानी दो बटे पाँच। और और का मैंने बताया मल्टीप्लाई करना है एम, एम की किसकी चाहिए दोस्तों, फेल होने की प्रायिकता चाहिए, तो फेल होने की अस्सी परसेंट, अस्सी परसेंट को लिख सकते हैं आठ बटे दस, यानी अस्सी बटे सौ लिखेंगे, हम जीरो से जीरो काट देंगे, चार बटे पाँच आपका आ जाएगा। ओके, अब चार बटे पाँच हम लिख देंगे मीता की फेल होने की प्रायिकता। ओके, यानी आपकी जो प्रायिकता है वो इतनी आ जाएगी। ओके, लेकिन जो आपका आंसर दिया वो परसेंट में दिया, तो हम क्या करेंगे दोस्तों, परसेंट बदलने के लिए क्या करेंगे दोस्तों, सौ से मल्टीप्लाई कर देंगे। ओके, अब आप करिए क्या, पचम पच्चीस से काटेंगे तो कितना जाएगा, चार बार। ओके, अब आप मल्टीप्लाई करके पाँच से डिवाइड कर दीजिए, लेकिन मैं अपनी कैलकुलेशन को इजी करने के लिए क्या करूंगा दोस्तों, हर में दो का मल्टीप्लाई कर दूंगा और अंश में भी दो का मल्टीप्लाई कर दूंगा। तो बताओ हर में कितना बन गया दोस्तों, दस बन गया।
ओके, क्या बन गया दोस्तों, दस बन गया। तो हमने कहा दस से भाग देना आसान रहता पाँच के मुकाबले में, तो मैंने कहा इन इन सब का मल्टीप्लाई करेंगे, चार दूनी आठ, आठ दूनी सोलह, ओके सोलह दूनी बत्तीस, और बत्तीस तीन आप निकाल सकते हो, सॉरी बत्तीस, दो दूनी चार, चार दूनी आठ, आठ चौको बत्तीस, बत्तीस दूनी चौंसठ, चौंसठ तीन आपका हो जाएगा दोस्तों एक सौ बानवे बटे दस। ओके, और जो आ जाएगा आपका उन्नीस पॉइंट दो परसेंट, नहीं दस से भाग देंगे तो उन्नीस पॉइंट दो परसेंट आपका आ जाएगा। ओके, क्वेश्चन नंबर अठारह देखिए दोस्तों। दोस्तों जो क्वेश्चन पहला है लेकिन छूट गया था इसलिए मैं इसमें करा रहा हूँ। ओके, पचास विद्यार्थियों के प्राप्तांकों का औसत पचहत्तर है, यदि एक विद्यार्थी द्वारा छियासी अंकों को छत्तीस लिख दिया जाए, ओके, यानी उसने क्या किया, पचास विद्यार्थियों का औसत निकाला तो पचहत्तर आया, लेकिन उसने छियासी को क्या लिख दिया था, छत्तीस लिख दिया था। तो हम क्या करेंगे, यानी हम छियासी को ऐड करेंगे और छत्तीस को क्या करेंगे दोस्तों, माइनस करेंगे। यानी मैंने कहा अगर पचास विद्यार्थियों का औसत आपका कितना दोस्तों, पचहत्तर है, ओके, और इसमें से हमने क्या किया, छत्तीस माइनस किया और प्लस के कितना किया दोस्तों, छियासी किया। यानी जब मैंने माइनस के छत्तीस किया तो उनचास लोगों का एवरेज वो सम था, लेकिन अगर प्लस के छियासी कर दिया तो कितने व्यक्तियों का योग हो गया ये, पचास व्यक्तियों का योग। और एवरेज क्या होता है दोस्तों, योग यानी सम बटे एन, तो सम तो है, अगर मैंने एन से डिवाइड कर दिया तो आपका क्या आ जाएगा दोस्तों, एवरेज आ जाएगा। एन क्या दोस्तों यहाँ पर पचास है तो पचास से डिवाइड कर दूंगा। देखिए दोस्तों हम मल्टीप्लाई नहीं करेंगे, हम कभी भी अगर ए प्लस बी बटे अगर सी लिखा हो तो इसको हम लिख सकते हैं ए बटे सी और प्लस बी बटे सी लिख सकते हैं। यानी इसको मैं पचास इंटू पचहत्तर बटे क्या लिख सकता हूँ, पचास। देखो माइनस और प्लस इसको हम सॉल्व करेंगे तो पचास आ जाएगा आपका, यानी प्लस के पचास बटे पचास लिख सकते हैं। इसको हम काटेंगे तो पचहत्तर और इसको काटेंगे तो वन, यानी पचहत्तर प्लस एक कितना आ जाएगा दोस्तों आपका, छिहत्तर आपका आ जाएगा। ओके, चलिए दोस्तों इसको हम डाट भी कर सकते हैं, लेकिन ये कौन सा बड़ा है, ठीक है ना। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देख, क्वेश्चन नंबर छब्बीस देखिए दोस्तों, एक परीक्षा में छत्तीस परसेंट विद्यार्थी अंग्रेजी में और चालीस परसेंट विद्यार्थी हिंदी में फेल हो गए। यदि दोनों विषयों में फेल विद्यार्थी बीस परसेंट है तो पास हुए विद्यार्थियों का प्रतिशत क्या होगा। यानी हम पास की बात करें, पास की दोस्तों, तो अंग, अंग्रेजी में कितने हो रहे हैं दोस्तों, छत्तीस परसेंट। यानी अगर मैंने माना जो स्टूडेंट थे टोटल अगर मैंने सौ मान लिया, ओके, तो इन छत्तीस परसेंट कितना होगा दोस्तों, छत्तीस होगा। और हिंदी में कितने हो रहे हैं दोस्तों, चालीस परसेंट फेल हो रहे हैं, हिंदी में चालीस परसेंट लोग लोग फेल हो रहे हैं, यानी चालीस। अब मुझे बताओ, सॉरी ये आपका फेल ये फेल दिया था, ओके, यहाँ पे फेल मान लेना आप, ओके। तो मैंने फेल आपके इंग्लिश में छत्तीस हो रहे हैं और हिंदी में आपके चालीस हो रहे हैं। अगर टोटल स्टूडेंट कितने होंगे आपके सौ होंगे। तो अगर मैं पास की बात करूं दोस्तों, ओके, और हिंदी और इंग्लिश में फेल कितने हो रहे हैं दोस्तों, हिंदी और इंग्लिश में आपके फेल कितने हो रहे हैं दोस्तों, बीस परसेंट, यानी अगर सौ टोटल स्टूडेंट थे तो बीस फेल होंगे। अगर पास की बात करूं कि टोटल कितने थे दोस्तों, सौ थे और छत्तीस फेल हो रहे थे, तो पास कितने होंगे दोस्तों, चौंसठ होंगे। और हिंदी की बात करें चालीस फेल हो रहे थे तो साठ क्या होंगे दोस्तों, पास होंगे, ओके। और हिंदी और इंग्लिश की बात करें दोनों में, इंग्लिश और हिंदी की बात करें तो अगर बीस क्या हो रहे थे, फेल हो रहे थे, तो अस्सी क्या होंगे दोनों में, पास होंगे। यानी हिंदी और इंग्लिश में और दोनों में जो पास है वो कितने दोस्तों, अस्सी परसेंट है, ओके। यानी हम यहाँ पे ऐड करना चाहें तो अगर मैं कहूँ कि हिंदी सॉरी इंग्लिश और हिंदी में कितने हो रहे दोस्तों, एक सौ चवालीस हो रहे थे, लेकिन थे कितने टोटल, अस्सी थे। तो हमने कहा इसमें कॉमन होंगे, यानी इंग्लिश में भी पास होंगे कुछ, हिंदी में भी पास होंगे, वो हम निकाल सकते हैं यहाँ से कॉमन क्या दोस्तों, एक सौ चवालीस माइनस अस्सी, यानी हम एक सौ चवालीस माइनस अस्सी करेंगे, सॉरी चार छः बारह, एक सौ चौबीस हो जाएगा जी, ओके। और एक सौ चौबीस माइनस अस्सी करेंगे दोस्तों आपका आ जाएगा चवालीस परसेंट, यानी टोटल चवालीस स्टूडेंट आ जाएगी, टोटल कितने थे सौ, तो ये आपका चवालीस परसेंट आ जाएगा, ओके। चलिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर सत्ताईस देखिए दोस्तों, एक त्रिभुज का क्षेत्रफल दिया है एक सौ पचास मीटर स्क्वायर, इसके आधार और ऊंचाई का अनुपात दिया तीन अनुपात चार। तो मैंने कहा कि आधार कितना है दोस्तों तीन और ऊंचाई कितनी है उसकी चार, ओके। तो मैं इसको मान सकता हूँ तीन के और चार के, ओके दोस्तों। दोस्तों त्रिभुज का जो एरिया होता है, त्रिभुज का एरिया वो कितना होगा होगा दोस्तों, कितना दोस्तों, एक सौ पचास मीटर स्क्वायर। त्रिभुज का एरिया का जो सूत्र होता है एक बटे दो आधार इंटू ऊंचाई, कितना दोस्तों तीन के इंटू चार के बराबर एक सौ पचास। यहाँ से हमने दो से काटा दो बार, यानी छः के स्क्वायर बराबर एक सौ पचास। छः से काटेंगे तो पच्चीस बार जाएगा, यानी के स्क्वायर बराबर आपका पच्चीस आ जाएगा। तो के बराबर कितना आ जाएगा दोस्तों आपका पाँच आ जाएगा। आपको क्या पूछा कि आधार की लंबाई बताओ दोस्तों, आधार कितना था तीन के, यानी के बराबर पाँच है, तो हम तीन के की वैल्यू निकालेंगे, पाँच इंटू तीन कितना हो जाएगा दोस्तों आपका पंद्रह आपका हो जाएगा, ओके। आपको त्रिभुज का एरिया का फॉर्मूला पता होना चाहिए। चलिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर उनतीस देखिए दोस्तों, एक्स अपने माल को वाई से बीस परसेंट सस्ता बेचता है, यानी हम एक्स और वाई की बात करें तो किससे दोस्तों वाई से बीस परसेंट सस्ता बेचता है, यानी अगर वाई हमारा सौ रुपये में बेच रहा है तो एक्स भी उससे बीस परसेंट यानी सौ का बीस परसेंट बीस होगा, यानी बीस रुपये कम में बेचेगा, कितने में दोस्तों अस्सी में बेचेगा। इसका हम अनुपात निकालेंगे तो क्या आ जाएगा दोस्तों आपका चार अनुपात पाँच आपका आ जाएगा।
आगे क्या दिया दोस्तों कि और जेड से 20 परसेंट महंगा बेचता, और यानी एक्स है वो जेड से 20 परसेंट महंगा बेच रहा है, यानी हम एक्स और जेड की बात करें तो अगर जेड उसे बीस सौ रुपये में बेचता है तो बताओ वो बीस परसेंट महंगा, यानी जेड का यानी सौ का बीस परसेंट कितना होगा बीस, यानी सौ से बीस रुपये महंगा बेचता है, यानी एक सौ बीस में बेचता है। यहाँ से हम इसका अनुपात निकालेंगे दोस्तों तो छः अनुपात पाँच आ जाएगा। कैसे, इसको हम काट देंगे, पहले दस से काटेंगे फिर दो से काटेंगे। ओके, आपको पता है दोनों जगह क्या बैठा हुआ है दोस्तों, एक्स बैठा हुआ है। क्या दोस्तों, एक्स बैठा हुआ है। तो आपको पता होना चाहिए एक्स यहाँ पर और यहाँ पर क्या होगा, बराबर होगा। कैसे करेंगे, चार और छः का एलसीएम होगा बारह, तो यहाँ पे भी बारह करूँगा तो इस वाले रेशियो को मल्टीप्लाई करूँगा तीन से, ओके हाँ, और इस वाले मल्टी इस वाले रेशियो को मल्टीप्लाई करूँगा दो से, तो यानी एक्स हमने क्या कर लिया दोस्तों, तीन चौका बारह, दो छः बारह। ओके, आगे क्या पूछा कि जेड का माल वाई के माल से कितना महंगा अथवा सस्ता है। ओके, तो हम वाई अनुपात जेड हम निकालेंगे यहाँ से, कितना दोस्तों पाँच, पाँच में मल्टीप्लाई हो रहा है तीन से तो कितना हो जाएगा पंद्रह, और जेड कितना दोस्तों पाँच और दो का मल्टीप्लाई हो रहा है तो दस। देखिए दोस्तों आपको ये करना तभी है जब आपको एक्स को बराबर कर लेना है, ओके, तभी आपको ये प्रोसेस करनी है आगे। तो हमने देखा कि हमारा जो जेड है वो बाइक के माल से कितना कम बेच रहा है, आपको वो दस रुपये कम, सॉरी पाँच रुपये कम बेच रहा है। ओके, तो हम परसेंट में कैसे निकालेंगे दोस्तों, पाँच रुपये कम था किससे, बाईस से, तो बाईस से हम भाग देंगे यानी पंद्रह, और परसेंट के लिए हम सौ से मल्टीप्लाई कर देंगे, ठीक है, पाँच से काट देंगे इसको। ओके, यानी दोस्तों बाईस से पूछा था तो हम पाँच से काटेंगे तीन बार, यानी सौ बटे तीन को हम लिख सकते हैं तैंतीस पॉइंट तैतीस तीन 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 परसेंट। ओके, यानी आपका पहला ऑप्शन आपका राइट हो जाएगा। चलिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए। क्वेश्चन नंबर तीस में क्या दिया दोस्तों, दो सौ सॉरी दो हज़ार चार में एक नई शर्ट की कीमत दो सौ पचास रुपये थी, जबकि दो दो हज़ार पाँच में यह चार सौ रुपये हो गई। तो दो हज़ार चार से दो हज़ार पाँच के दौरान शर्ट की कीमत में कितने प्रतिशत की बढ़ोतरी हुई? तो हम दो हज़ार चार की बात करेंगे, कितनी थी दोस्तों, दो सौ पचास थी। ओके, और दो दो हज़ार पाँच में कितनी थी दोस्तों आपकी, चार सौ थी। ओके, देखिए दोस्तों हम क्या करेंगे, कितना महंगा है इनका अंतर देखेंगे। यानी उसने पूछा कि 2004 से 2005 के दौरान शर्ट की कीमत कितने प्रतिशत की बढ़ोतरी हुई, तो पहले देखेंगे कितने रुपए बढ़ी, तो आप कहोगे ढाई सौ से चार सौ हो गई, यानी आपकी डेढ़ सौ रुपये बढ़ गई। तो कहाँ से बढ़ी दोस्तों ये, ढाई सौ से बढ़ी। तो अगर परसेंट में निकालना है आपको तो एक सौ पचास बटे कहाँ से दोस्तों, दो सौ पचास से बढ़ी, तो दो सौ पचास से हम डिवाइड कर देंगे। और परसेंट में मान चाहिए, इसका मतलब होता है सौ से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा आपको। काट दीजिए दोस्तों, इसको हम काटेंगे जीरो जीरो, पच्चीस से काटेंगे चार चार बज जाएगा, और पंद्रह इंटू चार आपका हो जाएगा साठ परसेंट। ओके दोस्तों, यानी आपका पहला ही ऑप्शन सही होगा। ओके, चलिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए।
रवि के स्टैंप संग्रह में दो बटे सात भारतीय स्टैंप हैं और शेष विदेशी स्टैंप है। भारतीय स्टैंप का विदेशी स्टैंप से क्या अनुपात होगा? देखिए दोस्तों दो बटे सात क्या भारतीय स्टैंप है, यानी अगर टोटल सात थे तो उनमें से दो क्या है दोस्तों भारतीय। अगर दो भारतीय हो गए और टोटल सात थे तो विदेशी कितने बचेंगे दोस्तों आपके? पाँच बचेंगे। समझ गए दोस्तों? यानी अगर जो टोटल था उसका दो बटे सात भारतीय स्टैंप थे, यानी सात में से दो आपके भारतीय स्टैंप थे, और बताओ जब सात में से दो भारतीय हो गए तो विदेशी कितने होंगे? पाँच हो गए। तो पूछा क्या भारतीय स्टैंप का विदेश विदेशी स्टैंप से क्या अनुपात होगा? तो हम कह देंगे अनुपात निकाल देंगे, दो अनुपात पाँच होगा, यानी आपका दूसरा ऑप्शन सही हो जाएगा, सॉरी आपका पहला ही ऑप्शन सही हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, यानी आपका पहला ऑप्शन सही हो जाएगा। चलिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर दूसरा देखिए दोस्तों, ये हमारा दूसरा पार्ट है, यानी जो आपका जो पेपर है वो तीन पार्ट में बटा हुआ है, तो ये तीसरा पार्ट है, इसलिए क्वेश्चन नंबर दूसरा दिखा दे, दिखाई दे रहा है। ओके, तो हम माइनस एक बटे पाँच को किस संख्या से गुणा करें कि जिससे कि गुणनफल नौ बटे पच्चीस हो जाए। तो हम क्या करेंगे, यानी माइनस के एक बटे पाँच को मल्टीप्लाई करेंगे के से, जो मल्टीप्लाई करने पर नौ बटे पच्चीस हो जाता है। ओके, तो यानी हम पाँच से क्या काट देंगे, पच्चीस काट देंगे, पाँच बार जाएगा, तो माइनस के बराबर कितना आ जाएगा दोस्तों, नौ बटे पाँच आ जाएगा। लेकिन मुझे तो के की वैल्यू चाहिए, तो के की वैल्यू क्या होगी दोस्तों, माइनस के नौ बटे पाँच। क्या कर देंगे, नौ से डिवाइड कर देंगे या नौ से मल्टीप्लाई कर देंगे, कुछ भी कर लो। तो क्या हो जाएगा दोस्तों आपका के का मान माइनस के नौ बटे पाँच। ओके, चलिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए। क्वेश्चन नंबर तीसरे में क्या दिया है, एक व्यक्ति एक वस्तु को पाँच सौ पचास रुपये में बेचता है जिससे वह क्रय मूल्य का एक बट्टे दस लाभ प्राप्त करता है, इसका लाभ प्रतिशत क्या होगा। देखिए दोस्तों जो जो प्रॉफिट जो परसेंट होता है वो होता है पी बट्टे सी पी इंटू सौ, पता है ना। इन जो प्रॉफिट होता है उसकी तुलना हम किस पर करते हैं दोस्तों, सी पी पर करते हैं। ओके, यानी जिससे तुलना करते हैं उसको हम कहाँ लिखेंगे, बट्टे में लिखेंगे, और जिसकी तुलना करते हैं उसे हम अंश में लिखेंगे। ओके, तो बी बटे सी पी और परसेंट पूछा इसलिए हमने सौ से मल्टीप्लाई इसमें कर दिया है। ओके, तो यानी पी और सी पी का अनुपात क्या दिया है दोस्तों आपको, एक बटे दस दिया है। तो यहाँ से हम पी परसेंट हम निकाल सकते हैं दोस्तों। पी बटे दस, पी बटे सी पी क्या दिया दोस्तों, एक बटे दस दिया है इंटू हंड्रेड, तो कितना आ जाएगा दोस्तों आपका, दस परसेंट आ जाएगा। ओके दोस्तों पाँच सौ पचपन का यूज हम नहीं करेंगे, ठीक है ना, हम सिर्फ इतने से ही आंसर निकाल लेंगे। चलिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए।
यदि तीन एक्स प्लस दो वाई बराबर बारह है तो और एक्स इंटू वाई बराबर छः है तो नौ एक्स स्क्वायर प्लस चार वाई स्क्वायर बराबर क्या होगा। देखिए दोस्तों यहाँ पर तीन एक्स था तो यहाँ पर क्या हो गया नौ एक्स स्क्वायर हो गया, यानी तीन का स्क्वायर नौ और एक्स का स्क्वायर एक्स स्क्वायर, ओके। और यहाँ पर दो वाई था, यहाँ पर क्या हो गया चार वाई स्क्वायर, यानी दो का स्क्वायर कितना होगा चार, वाई का स्क्वायर होगा वाई स्क्वायर। यानी क्या किया उसने इसका स्क्वायर कर दिया। जब हम इसका स्क्वायर करेंगे तीन एक्स प्लस दो वाई का जब स्क्वायर करेंगे बारह, इसका स्क्वायर करेंगे तो नौ एक्स स्क्वायर, ओके, इसका करेंगे चार वाई स्क्वायर प्लस के दो इंटू दो एक्स इंटू तीन वाई, सॉरी यहाँ पे तीन एक्स होगा और यहाँ पर कितना होगा दो वाई होगा, ठीक है ना। लेकिन मल्टीप्लाई करने पर उतना ही आएगा जितना आना चाहिए, ठीक है ना, बराबर एक सौ चवालीस, ओके। क्योंकि मल्टीप्लाई में यहाँ तीन को यहाँ पर लिख दो या दो को यहाँ पर लिख दो, कोई फर्क नहीं पड़ेगा। तो मुझे इसकी वैल्यू चाहिए तो मैंने नाइन एक्स स्क्वायर को इसी साइड रखा, बराबर एक सौ चवालीस माइनस ये देखो दो दूनी चार, चार तीन बारह, यानी माइनस के बारह एक्स वाई, ओके। और एक्स वाई की वैल्यू क्या दी है दोस्तों आपको छः दी है, यानी एक सौ चवालीस माइनस बारह छः बहत्तर होंगे, यानी एक्स वाई की जगह हमने छः रख दिया। तो देखिए दोस्तों जब एक सौ चवालीस में बहत्तर हम माइनस करेंगे तो आपका बहत्तर आपका हो जाएगा, यानी आपका तीसरा ऑप्शन राइट हो जाएगा, ओके। क्वेश्चन नंबर पाँच देखिए दोस्तों, एक वृत्त में यदि जीवा सी डी की तुलना में जीवा ए बी केंद्र ओ के अधिक निकट है। देखिए दोस्तों कोई वृत्त है, इसका ओ कोई केंद्र है, ओके, और जो जीवा ए बी है वो क्या है, केंद्र के निकट है, सॉरी, ओके। यानी जीवा क्या होती है, परिधि के दो बिंदुओं को मिलाने वाली जो रेखा होती है उसे हम जीवा कहते हैं, ओके। और जो सी डी है वो क्या ए बी से थोड़ी दूर है, यानी इधर लिख सकते हैं, यानी हमारी जो ए बी है वो सी डी के केंद्र से कहाँ अधिक निकट है। तो दोस्तों सबसे बड़ी जीवा होती है केंद्र से जाने वाली जीवा, जिसे हम व्यास भी कहते हैं, ओके, जिसे हम व्यास कहते हैं या हम कहते हैं सबसे बड़ी जीवा। जितनी वो यहाँ से दूर होती जाएगी उतनी वो छोटी होती जाएगी। तो हमने कहा कि ए बी हमारी बड़ी होगी सी डी से, यानी ए बी निकट है सी केंद्र के, तो ए बी बड़ी होगी किससे, सी डी से। तो आपका कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा दोस्तों, तीसरा ऑप्शन सही हो जाएगा, ओके। चलिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर छठे में क्या दिया है, मंदिर में 25 बेलनाकार स्तंभ हैं, प्रत्येक स्तंभ की त्रिज्या 28 सेंटीमीटर तथा ऊंचाई 4 मीटर है। उन स्तंभों की पेंटिंग की लागत निम्न होगी, जबकि पेंटिंग की लागत आठ रुपये प्रति वर्ग मीटर है। देखो दोस्तों प्रति वर्ग मीटर, अब आपको इतना तो समझ में आ जाना चाहिए कि हमें एरिया चाहिए। क्या दोस्तों, एरिया चाहिए, ओके, क्योंकि क्या दिया वर्ग मीटर स्क्वायर, तो एरिया की इकाई होती है वो मीटर स्क्वायर होती है, ओके। तो हमने कहा कि भाई एरिया चाहिए तो हम क्या निकालेंगे दोस्तों, हम कौन सा एरिया निकालेंगे वो हमें पता होना चाहिए। दोस्तों जब भी आप पेंटिंग करोगे ना, तो मान के चलो ये आपकी एक बेलनाकार क्या है दोस्तों, स्तंभ है, ओके। तो मुझे बताओ आप जो पेंटिंग करोगे वो किस पर करोगे, इस यहाँ से लेकर यहाँ तक करोगे क्या, इस वाले हिस्से पर करोगे? नहीं करोगे, क्योंकि ये आपका नीचे गड़ा रहेगा, ओके, और ये ऊपर इस पर छत रखी होगी, ओके। तो जिसे आप टच कर सकते हो नहीं, इस हिस्से को आप क्या कर सकते हो दोस्तों, टच कर सकते हो, ओके। तो इस पर क्या करोगे दोस्तों, आप पेंटिंग करोगे, ठीक है। तो देखो देखो दोस्तों, यानी ये बोल सकते हैं इसे आपका जो कर्व्ड सरफेस एरिया, ओके, यानी वक्र पृष्ठ पे आपको पेंटिंग करनी है। तो वक्र पृष्ठ का जो सूत्र होता है दोस्तों वो होता है आपका two pi R H, okay, two pi R H, okay. देखिए दोस्तों जो आपकी पेंटिंग की लागत दी है आपकी आठ रुपये प्रति वर्ग मीटर, ओके, यानी मीटर में दी है, लेकिन आपकी जो त्रिज्या है वो किसमें दोस्तों, सेंटीमीटर में। तो इसको मैं मीटर में बदलने के लिए क्या कर दूंगा दोस्तों, अट्ठाईस बटे सौ, क्योंकि एक मीटर में कितने सेंटीमीटर होते हैं दोस्तों, सौ सेंटीमीटर होते हैं। तो इसको मैंने मीटर में बदल लिया और ऊंचाई आपकी मीटर में थी, ओके, बस। तो यानी टू पाई आर एच तो आपका एक बेलन का वो होगा कर्व सरफेस एरिया, लेकिन हमें चाहिए कितना दोस्तों, पच्चीस का, तो हम क्या कर देंगे दोस्तों, टोटल पच्चीस का मल्टीप्लाई कर देंगे, ओके। यानी जो आपका क्या निकला है दोस्तों, total surf curved surface area निकल आया, ओके। और एक मीटर की वो लागत कितनी दी, सॉरी एक वर्ग मीटर की लागत कितनी दी, आठ मीटर प्रति आठ रुपये प्रति वर्ग मीटर, ओके। तो मैं क्या कर दूंगा, टोटल निकालने के लिए, यानी जो टोटल खर्च है वो उसके लिए मैं आठ का मल्टीप्लाई कर दूंगा। इतना समझ में आ गया। यानी सबसे पहले कर्व्ड सरफेस एरिया और पच्चीस से मल्टीप्लाई, यानी टोटल उनका एरिया निकालना है, ओके, सभी पच्चीस का, और आठ का मल्टीप्लाई कर दिया खर्च निकालने के लिए, ठीक है। अब इसको सॉल्व करते हैं, दो पाई यानी बाईस बटे सात, आर क्या रखोगे दोस्तों आप, अट्ठाईस बटे सौ रखोगे, इंटू एच क्या दोस्तों आपका चार है, इंटू पच्चीस इंटू आठ, पच्चीस सौ का सौ और सौ से सौ कट जाएगा, ओके। सात से काटेंगे चार बज जाएगा, चार दूनी आठ, चार दूनी आठ, आठ दूनी सोलह, आठ दूनी सोलह यानी छिहत्तर, ओके, एक सौ छिहत्तर, और आठ बचा है, आठ का मल्टीप्लाई फिर कर देंगे तो आठ छः अड़तालीस, आठ सत्ते छप्पन, चार साठ, आठ और छः आपका हो जाएगा चौदह, ओके, इन चौदह सौ आठ आठ पे आपका हो जाएगा, ओके। चलिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए।
मेरी आयु 12 वर्ष के बाद उस आयु की तीन गुनी हो जाएगी जितनी चार वर्ष पूर्व में थी। अगर मैं प्रेजेंट में हूँ और मन में सोच रहा हूँ कि अगर मेरी आयु 12 वर्ष बाद, यानी अगर मैं 12 वर्ष आगे की बात करूँ तो वो बाद उस आयु की तीन गुनी हो जाएगी जितनी की मेरी चार वर्ष पूर्व थी, यानी जितनी मेरी पीछे थी चार वर्ष पूर्व। अगर मेरी यहाँ पे एक थी, इसकी तीन गुनी हो रही थी, ओके, तो मैंने कहा कि एक, यानी एक थी मेरी चार वर्ष पहले और तीन हो गई मेरी कब, बारह वर्ष बाद। तो मैंने कहा कितना अंतर है दोनों में, दो यूनिट का अंतर है। ओके, यानी यहाँ से यहाँ तक जाता हूँ तो दो यूनिट, और वैसे जाता हूँ वर्षों में तो चार और बारह, यहाँ से यहाँ तक कितना हो गया, सोलह वर्ष हो गया। ओके, कितना दोस्तों, सोलह वर्ष हो गया। तो एक यूनिट हम निकाल लेंगे दोस्तों आठ वर्ष। ओके, यानी तीन वर्ष पहले आपकी कितनी थी दोस्तों, क्योंकि एक यूनिट थी, एक यूनिट की वैल्यू आपकी आठ वर्ष आ गई, यानी चार वर्ष पहले आठ वर्ष थी। तो बताओ आज कितने हो गई, तो आज के लिए हम चार का क्या कर देंगे, ऐड कर देंगे, तो कितना हो जाएगा दोस्तों, बारह ईयर्स हो जाएगा। ओके, तो यानी आपका कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा, दूसरा ऑप्शन सही हो जाएगा। चलिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर आठ देखिए दोस्तों, निम्न में से कौन सा व्यंजक बहुपदीय है। यानी हमें दोस्तों बहुपद होता क्या है, देखो दोस्तों बहुपद वो होता है जिसमें जो आपका चर होता है यानी वेरिएबल होता है, उसकी जो घात होती है ना दोस्तों, जो घात होती है वो आपकी माइनस में नहीं होना चाहिए। ओके, और दो बटे तीन यानी आपकी अपूर्णांक भी नहीं होनी चाहिए। ओके, तो देखिए दोस्तों, यानी हम बात करें वो जो आपका जो चर होता है दोस्तों वो आपका अंश में होना चाहिए, यानी अंश में लाने पर उसको अगर उसकी घात ए आ रही है ना अंश में, अगर हर में है तो भी कोई बात नहीं, अगर उसको हम अंश में ला रहे हैं और उसकी घात ए आ रही है माइनस में या कोई दो बट्टे तीन वगैरह आ रही है यानी अपूर्णांक आ रही है, तो वो आपका क्या होगा, क्या नहीं होगा, बहुपद नहीं होगा। क्या नहीं होगा दोस्तों, बहुपद नहीं होगा। ओके, तो हम देखते हैं यानी हम करें कहें कि x की पावर दो बट्टे तीन क्या है दोस्तों हमारा बहुपद है, आप कहोगे नहीं है। मैंने कहा x की पावर माइनस के दो क्या है दोस्तों, बहुपद है, आप कहोगे नहीं है। मैंने कहा एक बट्टे x का बहुपद है, आप कहोगे जी बहुपद नहीं है, क्योंकि इसको ऊपर लाएंगे तो x की पावर माइनस एक जो कि बहुपद नहीं है। अगर मैंने कहा कि x की पावर माइनस के दो यानी एक बटे x की पावर माइनस के दो, अगर मैंने इसको ऊपर लाया तो x की पावर दो जो कि ये क्या बहुपद है। ओके, अगर मैंने कहा x की पावर जीरो तो आप कहोगे x की पावर जीरो आपका क्या एक दोस्तों बहुपद है। ओके, x की पावर वन क्या है दोस्तों, आपका एक बहुपद है। ओके, तो चलिए दोस्तों देखिए यहाँ पर देखो x की पावर तीन था, x की पावर माइनस वन था, तो ये आपका बहुपद नहीं है।
चार एक्स और एक बटे एक्स, एक बटे एक्स को हम ऊपर लाएंगे तो क्या हो जाएगा, एक्स के माइनस हो जाएगा, तो ये भी नहीं हो सकता। एक्स की पावर चार, एक्स की पावर वन, तो ये आपका होगा। ओके, क्वेश्चन नंबर नौ देखिए दोस्तों, वह छोटी से छोटी संख्या क्या है जिससे हम 1100 को गुणा किया जाना चाहिए ताकि एक गुणनफल पूर्ण वर्ग बन जाए। दोस्तों जो वर्ग होता है यानी उसमें हम दो के पेयर्स बनाते हैं। ओके, जैसे कि चार, दो इंटू दो, अगर मैंने कह दिया बारह तो बारह को हम लिखेंगे दो इंटू दो इंटू तीन। तो मैंने कहा कि दो का तो जोड़ा मिल रहा है लेकिन तीन का जोड़ा नहीं मिल रहा है, या तो मैं तीन को हटा दूं या तीन का मल्टीप्लाई और कर दूं। तो दोस्तों जब भी इन तीन को लाऊं तो मैंने कहा कि जब भी आपको हटाने की बात करें तो डिवाइड कर दो। ओके, और अगर मल्टीप्लाई की करने की बात करें तो जो यानी तीन है इसमें कितने की कमी है, आपको एक तीन की और कमी है तो तीन से का, का, क्या करना पड़ेगा, मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। तो देखो दोस्तों ग्यारह सौ को लिख सकता हूँ मैं ग्यारह इंटू सौ, सौ एक पूर्ण वर्ग संख्या है तो किसकी कमी है दोस्तों, ग्यारह की कमी है, तो हम कह सकते हैं ग्यारह से मल्टीप्लाई आपको करना पड़ेगा। सौ को भी हम दस इंटू दस लिख सकते हैं तो कुछ आपके आंसर पर फर्क नहीं पड़ेगा। ओके, चलिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए। संख्याओं एक से लेकर पच्चीस में से संख्या के चयन करने पर उस चयनित संख्या के अभाज्य संख्या होने की कितनी संभावना है, जबकि प्रत्येक दी गई संख्या के चयनित होने की संभावना समान है। देखिए दोस्तों अगर मैंने कहा कि एक दो तीन चार, चार हम बताइए सम संख्या यानी एक संख्या चयनित की जाती है उसके सम होने की प्रायिकता क्या होगी। आप कहोगे सम या तो दो हो सकती है या चार हो सकती है, यानी कितनी संख्या हो सकती है आपका वो दो संख्या हो सकती है। और टोटल कितनी संख्या चार है, तो दो बटे चार यानी एक बटे चार क्या होगी दोस्तों आपकी प्रायिकता होगी, यानी संभावना या प्रायिकता हम एक ही बात कह सकते हैं, चांस। ओके, तो देखिए दोस्तों यहाँ पर एक से लेकर पच्चीस तक थी तो पच्चीस तक आपकी अभाज्य संख्याओं की बात करें कितनी होंगी, अभाज्य संख्या होंगी दो तीन पाँच सात ग्यारह तेरह सत्रह तेईस। ओके, और कुछ नहीं होंगी और उन्नीस भी होगी इसमें। ओके, तो एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ, इन नौ संख्या हो सकती है। और टोटल कितनी है दोस्तों पच्चीस, तो पच्चीस से डिवाइड कर देंगे तो आपकी क्या आ गई दोस्तों, ये संभावना या प्रायिकता आपकी आ गई। ओके दोस्तों, चलिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए। क्वेश्चन नंबर ग्यारह में क्या दिया है कि वह छोटी से छोटी कौन सी संख्या है जिससे तीन हज़ार सतासी को विभाजित किया जाए जिससे कि भागफल पूर्ण घन बन जाए। यानी जब दोस्तों हम घन में क्या करते हैं, तीन के पेयर्स बनाते हैं। ओके, कितने दोस्तों, तीन के पेयर बनाते हैं। जैसे कि आठ है, आठ क्या होता है दो इंटू दो इंटू दो, ओके, ऐसे ही हम बात करते थे चौबीस, तो दो चौबीस क्या होता है दोस्तों, दो इंटू दो इंटू दो इंटू तीन, यानी अगर भाग यानी या तो हम तीन की कितनी जोड़ी बनाओ, यानी तीन बनाओ, यानी एक थी दो और लानी पड़ेंगी, तो हम क्या करेंगे, मल्टीप्लाई करेंगे। अगर हटाने की बात करें तो हम तीन को हटाने के लिए क्या कर देंगे, डिवाइड कर देंगे तीन से। ओके, और मल्टीप्लाई कितने से करेंगे दोस्तों, नौ से मल्टीप्लाई करेंगे, यानी तीन इंटू तीन से मल्टीप्लाई करेंगे। और भाग किससे करेंगे हम, तीन से करेंगे। जब मुझे इस संख्या को क्या बनाना हो, पूर्ण घन बनाना हो तो। तो देखिए दोस्तों इसको हम लिख सकते हैं, देखो आठ तीन ग्यारह, ग्यारह सात अठारह, यानी आपकी नौ से कट जाएगी, तो नौ से काटूंगा, नौ तीन सत्ताईस, बचेगा कितना तीन, नौ चौका छत्तीस, बचेगा कितना दो, और नौ तीन सत्ताईस। देखो दोस्तों इसको मैं लिख सकता हूँ सात की पावर तीन, तो यानी नौ, तो नौ या तो नौ को नौ का क्या करो, इसको मैं तीन इंटू तीन लिख सकता हूँ, या तो एक तीन लाओ या इसको नौ को हटाओ। तो भाग भागफल क्या है, भाग यानी विभाजित करने, यानी किससे विभाजित किया जाए, तो आपने कहा नौ नौ को हटाना पड़ेगा, और हटाएंगे कैसे, विभाजित करके, तो हमने कहा नौ को आपको हटाना पड़ेगा। ओके, चलिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर सत्ताईस देखिए दोस्तों, एक आयत ए बी सी डी है, यानी कोई एक आयत है। ओके दोस्तों आयत होता है आमने सामने की भुजाएं बराबर होती है, सभी एंगल नब्बे डिग्री होते हैं। ओके, और इसके विकर्ण भी क्या होते हैं, बराबर होते हैं। यानी पहले ए बी सी डी हम एक आयत बना लेते हैं ए बी सी डी। ओके, इसके विकर्ण नहीं, इसके विकर्ण क्या होते हैं दोस्तों, आपस में बराबर होते हैं। विकर्ण ओ पर मिलते हैं, यानी ओ पर मिल रहे हैं। दोस्तों जो विकर्ण होते हैं, जो चार पार्ट बने वो आपस में क्या होते हैं, बराबर होते हैं। ओके, तो ओ ए आपका क्या दिया दोस्तों, दो, दो एक्स प्लस के चार, और ओ डी यानी ए कितना दिया दोस्तों आपका, तीन एक्स प्लस के एक। ओके, आपको पता है दोनों आपस में कैसे होंगे, बराबर होंगे, यानी दो एक्स प्लस के चार बराबर हो जाएगा तीन एक्स प्लस के एक। दो एक्स उस साइड जाएगा तो एक्स बचेगा, इधर चार और एक इस साइड आएगा तो माइनस का एक, यानी आपका एक्स बराबर तीन आ जाएगा। ओके, एक्स बराबर कितना आ जाएगा, तीन। दोस्तों ऑप्शन में एक था, आप खुद से कंफर्म कीजिए, जहां आपका मन करे वहां कंफर्म कीजिए, आपका आंसर आएगा तीन। ओके, तो चलिए दोस्तों आपका ये आंसर नहीं हो सकता, आपका आंसर तीन होगा, और जो कि तीन में ऑप्शन में भी नहीं है, तो आप खुद से कंफर्म कीजिए, जिसे मैथ आता है उससे कंफर्म कीजिए, बुक से कंफर्म कीजिए, जहाँ से आपका मन करे वहाँ से आप कंफर्म कर लेना। ओके, चलिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन करिए। दोस्तों ये क्वेश्चन मुझे बहुत अच्छा लगा और आना भी चाहिए ऐसे क्वेश्चन, क्योंकि इसमें कोई भी ट्रिक काम नहीं करेगी आपकी। क्यों? देखिए आपकी जो साधारण ब्याज है, यानी राज ने दस प्रतिशत वार्षिक साधारण ब्याज पर पाँच हज़ार रुपये का ऋण लिया और उस धनराशि को पंद्रह परसेंट वार्षिक ब्याज पर अन्य व्यक्ति को दे दिया, तो दो वर्ष के बाद उसे लाभ होगा या हानि होगी। तो देखो दोस्तों, हम बात करके यहाँ पे अलग अलग परसेंट दिया है, यानी जो आपकी रेट है वो अलग अलग दी है। तो हम सी आई निकालेंगे सबसे पहले। ओके, सी आई कैसे निकालेंगे, पी और ए का अनुपात आपको पता होना चाहिए। ओके, यानी आपका पी प्लस सी आई आपका क्या होता है दोस्तों, ए होता है, यानी मूलधन और प्लस चक्रवृद्धि ब्याज बराबर होता है मिश्रधन। ओके, तो देखिए दोस्तों पंद्रह परसेंट को हम फ्रैक्शन में चेंज करेंगे तो तीन बट्टे बीस लिख देंगे। ओके, और यानी हमारी पी थी बीस और तीन ऐड करेंगे तो कितना हो जाएगा दोस्तों, तेईस हो जाएगा अनुपात। टाइम कितना दोस्तों, दो वर्ष है, तो हम दो क्या कर देंगे, घात कर देंगे। इसको हम लिख देंगे चार सौ अनुपात पाँच सौ उनतीस। आपको सी आई चाहिए तो ए माइनस पी करेंगे, यानी सी आई आपका कितना हो जाएगा दोस्तों, पाँच सौ उनतीस माइनस चार सौ करेंगे तो आपका हो जाएगा एक सौ उनतीस। ओके, अब सी आई परसेंट कितना होता है दोस्तों, अगर सी आई परसेंट मैं सिंपल भाषा में समझाना चाहूँ कि दस परसेंट वो एक वर्ष में ले रहा था तो दो वर्ष में कितना लेगा, दो इंटू दस यानी बीस परसेंट लेगा, यानी एक वर्ष का दस परसेंट, दो वर्ष का दस बीस परसेंट, तीन वर्ष का तीस परसेंट। तो मैंने कहा दो वर्ष का साधारण ब्याज कितना देगा उसको आपको बीस परसेंट, यानी चार सौ का अगर मैंने मूलधन चार सौ माना तो चार सौ का बीस परसेंट कितना होगा दोस्तों, अस्सी होगा, यानी ये क्या हो गया, साधारण ब्याज हो गया। ओके, यानी राज ने जो लिया था धन उस पर दस परसेंट प्रति वर्ष अस्सी रुपये उसे वापस करेगा। ओके, और दूसरे से कितना ले रहा था वो एक सौ उनतीस, तो उसे कितने का प्रॉफिट हो रहा है दोस्तों, उनचास रुपये का। ओके, यानी एक सौ उनतीस माइनस अस्सी करेंगे तो उनचास रुपये का उसे क्या हो रहा है, प्रॉफिट हो रहा है। लेकिन आपको क्या दिया था दोस्तों, मूलधन दिया था पी बराबर पाँच हज़ार दिया था, और यहाँ पे मैंने मूलधन क्या माना चार सौ, यानी चार सौ यूनिट की वैल्यू आपकी दी है पाँच हज़ार रुपये। यहाँ से एक यूनिट की वैल्यू हम निकालेंगे तो देखो दोस्तों दो जीरो दो जीरो कटेगा यानी पचास बटे चार। अब आपका होगी पच्चीस बटे दो लिख दो, मैं नहीं लिखूंगा दोस्तों पच्चीस बटे दो। ओके, पच्चीस बटे दो लिखूंगा तो पच्चीस से मल्टीप्लाई करना थोड़ा प्रॉब्लम होगी आपको। ओके, आपको निकालना क्या प्रॉफिट, प्रॉफिट कितना दोस्तों उनचास, तो क्या कर देंगे इसमें उनचास का मल्टीप्लाई कर देंगे हमें प्रॉफिट के लिए। देखो पचास का मल्टीप्लाई हम उनचास में आसानी से कर सकते हैं, ठीक है, तो कर लीजिए पचास का जीरो जीरो पाँच नौ पैंतालीस, पाँच चौको बीस और चार आपका चौबीस हो जाएगा। चौबीस बटे चार आपको इसको कैलकुलेट कर सकते हैं छः एक दो पॉइंट पाँच, यानी छः सौ बारह पॉइंट पाँच आपका आ जाएगा प्रॉफिट। ओके, तो दोस्तों आपको समझ में आया या नहीं कमेंट में ज़रूर बताना।
क्वेश्चन नंबर उनतीस देखिए, दिए गए चित्र में ए बी समांतर सी डी के, यानी ए बी समांतर सी डी के। दोस्तों आपको ये याद रखनी है, अगर कोई दो संग, दो रेखाएं समांतर हैं और उनको कोई तीसरी रेखा काट रही है, तो अगर मैंने कहा कि अगर ये आपका नब्बे डिग्री है तो ये भी आपका क्या होगा, नब्बे डिग्री। यहाँ पे तो आपको पता चला कि दोनों बराबर होंगे, लेकिन आपको बराबर नहीं करना, आपको इतना करना है, अगर ये आपका ये सौ है तो ये होगा आपका अस्सी, यानी इन दोनों का योग कितना होता है दोस्तों, एक सौ अस्सी डिग्री। ओके, तो देखिए इसको कैसे करेंगे, हमने इस लाइन को आगे बढ़ाया, इस लाइन को हमने क्या किया, आगे बढ़ाया। ओके, आगे की बढ़ाया, यानी ए बी ओ आपको दिया था, ए बी ओ कितना दिया था दोस्तों आपका सौ दिया था, और ओ सी डी यानी ओ सी डी कितना दिया था दोस्तों आपका एक सौ दस दिया था। अब हम इसको निकाल सकते हैं, कितना दोस्तों अस्सी, और आपको पता है शीर्षाभिमुख कोण बराबर होते हैं, यानी अगर ए अस्सी है तो ए भी कितना होगा, अस्सी होगा। आपको पता है अंत दो कोणों का योग बाह्य कोण के बराबर होता है ना। अगर मैंने इसको x मान लिया, यानी अस्सी प्लस एक्स कितना हो जाएगा दोस्तों, एक सौ दस हो जाएगा। तो x बराबर कितना आ जाएगा दोस्तों आपका तीस डिग्री आ जाएगा। ओके, यानी आपका फोर्थ ऑप्शन सही होगा।
ओके,
यदि एक वर्ग का क्षेत्रफल 16 वर्ग सेंटीमीटर है तो वर्ग की भुजाओं के मध्य बिंदुओं को जोड़ने वाली रेखाओं से निर्मित वर्ग का क्षेत्रफल निम्न होगा।
यानी कोई आपका एक
क्या वर्ग है, ओके, वर्ग की आमने सामने की भुजाएं क्या होती हैं, बराबर होती हैं। ओके, अगर मैंने कहा इसकी मध्य बिंदु यानी एक अनुपात एक होगा, ओके, यानी अगर टोटल दो थी तो एक और एक होगा। इसका मध्य बिंदु की बात करें तो ये भी क्या होगा, एक और एक होगा, क्योंकि ये भी दो है और ये भी दो है। ओके, देखिए दोस्तों अगर मैं इन दोनों को मिला दूं तो एक जो अंदर जो वर्ग बनेगा उसकी जो भुजा बन जाएगी। ओके, यानी अंदर के जो वर्ग है उसकी भुजा क्या है, ये। आपको पता है जो अंदर जो आपका चतुर्भुज है वो कैसा है दोस्तों, वर्ग है। ओके, तो हम क्या करेंगे, यहाँ से पाइथागोरस से यानी हम कह सकते हैं हाइपोटेनस का स्क्वायर बराबर परपेंडिकुलर का स्क्वायर प्लस बेस का स्क्वायर। यहाँ से हम फॉर्मूला लगाकर इसको निकाल लेंगे, कितना आ जाएगा, रूट दो आ जाएगा। एरिया क्या होता है दोस्तों, एरिया होता है साइड स्क्वायर। तो बताओ इसका एरिया क्या होगा दोस्तों, इसका एरिया की बात करते हैं, रूट दो का स्क्वायर कितना हो जाएगा, दो हो जाएगा। अब बताओ बड़े वाले की साइड कितनी है, टोटल दो है, और दो का स्क्वायर कितना हो जाएगा दोस्तों, चार हो जाएगा। यानी आप कह सकते हो छोटे वाले का क्या है दोस्तों, आधा है बड़े वाले से। और बताओ बड़े वाले का कितना दोस्तों, सोलह है, तो बताओ छोटे वाले का कितना होगा, आधा, यानी आपका आठ सेंटीमीटर स्क्वायर आपका हो जाएगा। दोस्तों वीडियो कैसा लगा कमेंट में ज़रूर बताना, और अगर वीडियो पसंद आया तो लाइक ज़रूर करना दोस्तों, और कमेंट करके भी बताना।